भारतीय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव और राष्ट्र संत तुकडोजी महाराज nagpur विश्वविद्यालय की शताब्दी के अवसर पर महेश एकुंचवार द्वारा लिखित लंबे नाटक रक्त पुष्प की प्रस्तुति शनिवार 24 जून 2023 की रात अंबाझरी मार्ग पर गुरु नानक भवन में की गई। नाट्य प्रयोग का आयोजन विश्वविद्यालय के ललित कला विभाग एवं संयुक्त कला मंच के तत्वाधान में किया गया। पारिवारिक कलह और संवेदनाओं से उपजे मतभेदों को दर्शाता नाटक रक्त पुष्प ने nagpur कर दर्शकों की सराहना हासिल की। विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर सुभाष चौधरी, प्रति कुलपति doctor Sanjay Dudhe, registrar doctor Raju Hivse, मानविकी संकाय के मार्गदर्शन में डॉक्टर श्यामराव कोरेटी, निदेशक राष्ट्रीय सेवा योजना, स्वप्नादेव पीसे, फिल्म अभिनेत्री राधिका देशपांडे, लेखक निर्देशक और निर्माता डॉक्टर पराग घोंगे, निर्देशक रमेश लखामपुरे, निर्माता और ललित कला विभाग के प्रमुख डॉक्टर संयुक्ता थोरात, शताब्दी महोत्सव सांस्कृतिक समन्वयक प्रमोद तिजारे मुख्य रूप से यहाँ उपस्थित थे। नाटक में एक महिला के इकलौते बेटे की सेना में मृत्यु हो जाने के बाद उसके मन की उथल-पुथल को दर्शाया गया। पारिवारिक माहौल में जहां पति समय नहीं देता, बेटी ठीक से बात नहीं करती, वहां भी महिला परेशान हो जाती है। वह राजा नाम के एक खूबसूरत युवक में अपने बेटे को देखती है जो घर में पेइंग गेस्ट के रूप में रहता है। पारिवारिक नाटक रक्त पुष्पा में रजोनिवृत्ति की कहानी प्रस्तुत की गई है, जो एक महिला के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना है। इस नाटक में महिला का किरदार दीपक्ष्मी भट्ट ने निभाया है। रक्त पुष्प नाटक के लेखक महेश एकुंचवार है और नाटक का निर्माण डॉक्टर संयुक्ता थोराट ने किया है। संचालन रमेश लखामपुरे ने किया। नाटक की रचना ब्रजेश पंत ने की है। मंच सज्जा शुभांगी सरोदे की थी। प्रकाश व्यवस्था किशोर बत्तासे की थी और सज्जा पुष्प भट्ट और सतीश कालम बंदे की थी। ललित कला विभाग ईटीई अकादमी डॉक्टर पराग घोंगे और दीपाली मरकंद घोंगे का विशेष सहयोग मिला। नाटक के प्रयोग में बड़ी संख्या में इच्छुक दर्शकों ने भाग लिया। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सान सारी की रिपोर्ट।